Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ सृष्टि और आज हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जिसका नाम है the bear story. और हम पढ़ रहे हैं class7 Ncert और हमारी बुक का नाम है द analienhand। तो स्टार्ट करेंगे चैप्टर को। एक लेडी जो थी, यानी कि एक महिला थी, वो एक जंगल में रहती थी जहाँ पर उसका घर बना हुआ था और उसके घर में उसका एक पेट था जो कि एक बेयर था। जैसे सभी डॉगी पालते हैं, उसने पाल रखा था एक बेयर यानी भालू। तो वो उसे जंगल में उसे मिला था और जब वो उसे मिला था तो वो बहुत छोटा था और बहुत भूखा भी था। तो उस लेडी ने अपनी जो कुक थी उसकी हेल्प से उसे बड़ा किया, पाला उसे, और वो छोटा सा बेबी, अ, बेयर जो था वो धीरे धीरे बड़ा हो गया, बड़ा होता गया और पावरफुल भी होता गया। लेकिन वो एक बहुत ही सीधा साधा और बहुत फ्रेंडली और ओबिडेंट बेयर था। उसके बाद उसके यहाँ पर तीन खच्चर जो बंधे हुए थे, उससे उसकी फ्रेंडशिप हो गई, जान पहचान हो गई। तो बच्चे जो थे वो उसकी पीठ पर बैठ जाते थे। उसमें से तीन डॉगीज भी थे जो उसके साथ खेला करते थे और उसको बहुत परेशान भी किया करते थे। उसने कभी भी मीट नहीं खाया था। वो जो भी कुछ खाता था वो वही खाना होता था जो बाकी के डॉगीज को दिया जाता था। तो क्या होता था कि कभी-कभी वो पेड़ पे चढ़ जाता था और पके हुए सेब खा लिया करता था। इसके अलावा वो एक शैतानी भी करता था। शैतानी ये कि बी हाइव्स यानी कि जो मधुमक्खी के छत्ते होते हैं वो उनको छेड़ दिया करता था। तो उसकी मिस्ट्रेस उसे पनिशमेंट देती थी। उसे केवल रात को और संडे को जंजीर से बांध के रखा जाता था और बाकी टाइम में वो फ्री रहता था। तो वो लेडी एक दिन संडे को अपने बहन के घर जा रही थी, जो कि वो जाया करती थी हर संडे। तो उस दिन जब वो जा रही थी तो उसकी बहन का घर जो था और उसका घर जो था उसके बीच में जो जंगल था उसमें करीब एक घंटा लगता था उससे अपनी बहन के घर पहुंचने में। तो, अ, वो चाहती थी कि सिक्योरिटी बनी रहे, इसलिए वो अपने बेयर को बांध जाती थी चेन से। तो उस दिन संडे में जब वो घर वहाँ गई अपनी सिस्टर के घर, तो उसने जब आधा रास्ता पूरा पार कर लिया था तो उसे कुछ आवाज़ सुनाई दी, कुछ जैसे पत्तों पे कुछ जैसे सूखे पत्तों पे कोई चल रहा हो इस टाइप की। उसने जब पलट कर देखा तो उसका जो वो बेयर था वो पूरी फास्ट स्पीड से उसकी तरफ चलता हुआ आ रहा था। जब लेडी ने ये देखा तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, ये कैसे आ गया? अब उसने आधा रास्ता पार कर लिया था, ऑलरेडी वो लेट हो चुकी थी अपनी बहन के घर जाने में। उसके पास इतना टाइम नहीं था कि वो अपने वेयर से कहती कि चलो मैं तुम्हें घर छोड़ आती हूँ। तो उसने अपने वेयर से कहा तुम घर जाओ। वो नहीं जाना चाहता था, वो बिल्कुल फर्म था, वो वहीं पे खड़ा हुआ था, बिल्कुल वो नहीं जाने के मूड में था। तो वो बहुत नाराज हुई और उसने क्या किया, उसके पास एक अम्ब्रेला टाइप था जो उसने उसके मुंह पे मारा गुस्से में। अब इस चीज़ से क्या हुआ कि वेयर को बुरा लगा और वो पीछे मुड़ा और अपने घर लौट गया।
फिर वो लेडी शाम को घर वापस आई अपना लंच करके सिस्टर के घर से। तो उसने देखा कि वो बेयर वहाँ पर बैठा हुआ था, लेकिन उस लेडी को बहुत गुस्सा आ रहा था तो उसने बेयर को डांटना शुरू कर दिया, उस पर चिल्लाने लगी। और जब वो चिल्लाने लगी तो उसकी कुक जो अंदर खाना बना रही थी वो फटाफट फटाफट बाहर आई और बोली, मैडम आप इसे क्यों डांट रही हैं, आपको इसे नहीं डांटना चाहिए। वो लेडी बोली कि मैं तुम्हें दो दिन और जंजीर से बांध के रखा करूँगी अब से। तो उसने कहा ऐसा मत करिए, क्योंकि मालकिन ये तो सारा दिन बैठा रहा और बहुत पोलाइटली बहुत अच्छे से बैठा, और उसके बाद वो लगातार गेट पर भी देख रहा था और आपके आने का इंतज़ार कर रहा था। तो ये एंड है इस स्टोरी का। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको समझ में आया होगा। Subscribe my channel for more stories. Thank you so much.